हेलो दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल लोराल सने ब्लॉप में आप लोका पेसे स्वागत है तो आशा करते हैं आप लोग सभी अची से होंगे तो दूस्तों यहां कितना धुप होगा है तो अभी 60 दास हो दोस्तों तो देखे कितना धुप निकला है दोस्तो ऐज चठ पूझा का नाय खहे है तो आज तो दोस्तो आब सभी को मेरे जोरust से हेपी चठ पूझा दोस्तो आज नाय खाई का पर्वे को आज जो लोग छट पुजा करते हैं उनके यहां लगवाबत बनता है और चना दाल बनता है और अर्वाचावल का भाद भी बनता है दोस्तों यह पर काफी अच्छा लगता है जिनके यह होता है तो दोस्तों इस साल हम नहीं कर रहे हैं थोड़ा दिक्कत है इसलिए नहीं कर रहे हैं तो आज हम भी लोकी का सबजी बनाएंगे और अर्वाचावल का भाद बनाएंगे और दाल बनाएंगे तो दोस्तों यहां पर मैंने लोकी कटके रखा है और इसमें पानी डाल गया है और इसे अच्छे से धोलेंगे और यहां पर मैंने चावल भी बनाएक रखा है और चावल बन गया है और दस्तों दाल भी बन गया है और यहां पर कड़ाई चड़ा है अब इसमें लोकी का सबजी बनाएंगे पर में चल रखाईन रखा है और शोड़ा और वोकी कटका भी आसे वहां पर आंदर करेंगे पली मेची पाले, लिडा पाले पाले, और लालकी के लोगें मासाला कि वुना हैं। परिख में लोकी को डाल देते हैं परिख में अल्दी डालाएं और सिंधा नमग डालाएं अबीसे उन्जा पकने दे पादे अबीसे ब्लाच आसा पकने ने देख तो दिखे दूस्तर ही रॉकी का सल्जी इतना अचा से बन्दिया है मैं टामाटए ड़ाज दोस्ते तो इसे थोड़ा सा ठाज देते हैं ताकि अच्छा लगें घाने लिए तो देखिए कितना अच्छा बन के रेडी हो गया है तो देखिए तो कितना अच्छा दिखा है तो बनखे रेड़ी हो गया है। मैंने चावल अर लोगीका सब्जी दिया है और डाल नहीं दिया है। तो चावल अरलोगीका सब्जी कहें कि वह दुटी है। कि दूस्तों खनक खाके सारे बरतन भी साप कर दिये हैं तो अभी साम का 4 बज़ रहा है और वीडियो को यह पर रखते हैं दस्तों और वीडियो अच्छा लगए तो चैनल को लाइक सस्क्राइब शेयर जरूर कर देना तो दस्तों अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं कर देना और तक लीडियो बाई